नमस्कार दोस्तों मैं निधिया अगरवाल वास्तु कंसल्टेंट, निमरोलोजिस्ट एंड क्रिस्टल एक्सपोर्ट आप सभी का चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है आज अपने इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूंगे पायरेट क्रिस्टल को क्लेंज कैसे करत पायरेट क्रिस्टल जिससे बोला जाता है फूल्स गोल्ड क्योंकि बिल्कुल गोल्ड की तरह ही दिखने वाला शाइनी चमकदार एक्रिस्टल होता है अक्चली इस इस मोर उफ मैटल मैटलिक प्रॉपर्टी बहुत है इसमें आयान भूत होता है इसी वज़े से इस क्रिस के साथ जब भी पायरेट को हम क्लेंज करते हैं तो हमें इसे कभी भी रनिंग वाटर में क्लेंज नहीं करना है ना ही हमें इसे किसी सौर्ट वाटर में डिप करके रखना है जैसे ओवरनाइट हम रखतेते हैं किसी क्रिस्टल को करने के लिए चार्ज हमें पायरेट को जो क क्लेंस करना है उसमें और तरीके अपनाने हैं जिससे कि लेंस हो जाया चार्ज हो जाया उसका जो एक चमक बनी हुए शाइनिंग जो होती है इसके अंदर वो किसी भी तरीके से जाये ना तो सबसे पहला तरीका है कि आप इसे संलाइट में रख सकते हैं आप इसे 1-2 गंटे तक पूरा दिन भी sunlight में रख सकते हैं, यह crystal खराब नहीं होगा, यह crystal पूरी तरह से cleanse हो जाएगा, और charge हो जाएगा, पाइराइट को आप फुल मूर नाइट में रख सकते हैं, पूरी रात आप इसको चंद्रमा की रोशनी में, पूर नीमा का जो चंद्रमा होता है, फुल मूर नाइट में आप इससे पूरी रात रख सकते हैं, उससे भी यह पूरी तरह से cleanse हो जाता है, और charge हो जाता है, हमें ध्यान रखना है हम इसे मिट्टी में भी नहीं रखना है जो कि तरीका है क्लेंज करने का क्रिस्टल को क्योंकि मिट्टी में कहीं नमी होती है पानी होता है उससे भी एक आला पड़ जाएगा तीसरा जो तरीका है हम जैसे सेज कोई भी सेज जला कर उससे crystal को उसकी जो धूनी होती है उसमें crystal को charge करते हैं हम वैसा भी कर सकते हैं चौता जो तरीका है इसको charge करने का हो है sound therapy से इसके पर मैं एक वीडियो बनाने वाली हूँ कि किस तरह हम crystals को sound therapy जो होते हैं तिबिती इन बॉल्स आते हैं आपने देखे होंगे जिसमें sound निकलती है अगर हम उसे बजाएं तो उस तरीके से भी हम pirate को cleanse or charge कर सकते हैं pirate को अगर आप किसी भी selenite के plate पे या फिर किसी clear quads के उपर अगर रखना चाहें तो उससे भी cleanse or charge हो जाता है वो तरीका भी आप अपना सकते हैं इसको cleanse or charge करने के लिए जो लोग रहकी जानते हैं वो लोग रहकी से भी अपने pirate को cleanse or charge कर सकते हैं तो यह तो तरीका हुआ जब आपका pirate आपको पहनते वे 8-10 दिन हो जाई है जितना भी जादा आप लोगों के contact में आ रहे हैं उतनी ही जल्दी आप अपने pirate को charge करेंगे और अगर आपको लगता है कि जरूत है या आपको अंदर से ऐसी feeling है कि मुझे अपने pirate को cleanse or charge करने हैं जब आप ऐसा कर लेंगे उसके बाद आपको अपने receiving hand में left hand में इसे रखना है right hand से ऐसे cover करना है और उसके बाद आपको ऐसा assume करना है ऐसा सोचना है कि एक white light जो कि sky से आ रही है और आपके crystal को पूरी तरह से आपके crystal के उपर आकर और उसे charge कर रही है उसके energy भर रही है divine जो universal energy होती है वो भर रही है और आपके मन में अपने pirate को हाथ में लेकर जो भी manifestations आती है चाहे वो health, wealth, property किसी भी चीज़ को लेकर opportunities से related हो वो आप उस time पर अपनी manifest कर सकते हैं और उसके बाद जब आपको लगे थी हाँ मैंने अच्छे से इसको manifest कर लिया है तब आप जहां चाहें अपने इस pirate के piece को रख सकते हैं चाहे वो आपका drawer हो, office का table हो, चाहे वो आपका locker हो या ऐसी कोई जगे हो जहां पर अपनी wish के साथ आप pirate रखना चाहें या फिर अगर आपकी कोई ऐसी जूलरी है pirate की जो आप पहनते हैं उसकी बाद आप उसको धारन कर लीजे तो यह बहुत ही simple techniques हैं pirate को charge और cleanse करने के लिए क्योंकि pirate जैसे मैं बताया कि इसको में पानी से जितना हम इसको बचाएंगे उतका इसकी age बढ़ीगी और दिखने में इसकी खुपसूरती बनी रहेगी क्योंकि इसमें iron बहुत होता है तो तुरंत पानी टेच होते ही काला पढ़ना शुरू हो जाता है तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि हमारा crystal original है कि नहीं है क्या नहीं अगर आपका pirate पानी की वज़े से तोड़ाज अभी काला पढ़ना शुरू हो गया है तो इसका मतला आपक से मिलेंगे उन queries का जवाब देने के लिए जो कि viewers पूछते है crystals related क्या do's है don'ts है किन चीजों का ध्रान रखना चाहे crystals को use करते वद तो तब तक के लिए stay tuned नमस्कार